एट पी एम एजेंडा में आप सबका स्वागत है। India versus West Indies दूसरे Test मैच का दूसरा दिन भी आज खत्म और सिचुएशन पूरी तरीके से टीम इंडिया के कंट्रोल में है। 308 पे चार टीम इंडिया का स्कोर है। Ajinkya Rahane और Rishabh Pant दोनों ही अभी मौजूद हैं, not out हैं और दोनों ही सेंचुरी के काफ़ी करीब हैं। अब जो एजेंडा आज का हमारा है, जो टाइटल में आपको दिख रहा होगा कि आज तो टीम इंडिया ने कर ली है West Indies की बराबरी, अब कल क्या टीम इंडिया हो पाएगी हावी? तो सबसे पहले इधर से शुरुआत करते हैं सर।
सबसे पहले ये दोनों साथ साथ बैठे हैं।
सबसे सबसे पहले <laughs> अगर आपने पिछली चैट मिस की है स्पोर्ट्स तक की तो ज़रूर से इस चैट के बाद वापस जाइएगा और देखिएगा, वो देखने लायक चैट है, मिस करने वाली चीज़ नहीं है वो। और तब आपको समझ में आएगा कि साथ बैठे हैं तो ये उसमें आ, मतलब कुछ अलग ही अंदाज आज आपको अनिल सर का दिखा है।
बट उसमें ऐसा खास क्या है? तो उसमें लेकिन ऐसा खास क्या है?
और
<laughs>
जो शाम को हम कहते हैं ना नीचे कमिंग अप देते हैं कि देखिए पूरे दिन का एक्शन, तो वो पूरे दिन का जो स्पोर्ट्स तक का एक्शन है ना वो उसमें आपको दिखेगा बिना बिजली कड़कते हुए।
मतलब वो उसमें इमेजिन कर लीजिएगा आप वो सीरियल वाला और ऐसे ऐसे बिजली बीच में और <laughs> पूरी debate, proper debate, proper debate.
बिजली तो अतीत Sharma थे बीच में। बीच में तो अतीत Sharma थे बिजली।
अतीत को लग रहा था कि मैं कहाँ फंस
Atit sir को तो बोलने का मौका ही नहीं मिला।
नहीं, अतीत तो भाव शून्य हो गया था बिल्कुल।
वो गाना है ना रजिया गुंडों में फंस गए टाइप से वैसे वैसा ही हो गया था।
तो दो गुंडे आपके साथ
चलिए फिर।
बट यही हमारे देश में यही तो क्रिकेट है, क्योंकि
हैं तो शुरू कीजिए।
हाँ।
आपका पैशन निकल कर आता है। आज पैशन ना हो तो लोग बड़ी शिकायत करते हैं, जी आप इसका नाम क्रिकेट तक रख दो, स्पोर्ट्स तक क्यों रखा है? सर आप लोगों से ही ये गुजारिश है कि कबड्डी के मैच की हाईलाइट्स हैं, प्रो कबड्डी मैच की हाईलाइट्स हैं, चार मैच डल चुके हैं, आप लोग उसको देखते नहीं हैं। तो आपका पैशन भी अगर क्रिकेट की तरफ ही रहेगा तो फिर आप हमारे से शिकायत मत कीजिए। बाकी खेल की तरफ भी उतना पैशन आपका होना चाहिए। जब जब हमने कोशिश की है वो आपका दिखता नहीं है, तो दिक्कत वहां आ जाती है।
हम्म।
और मीडिया काम है वही है। देखिए एक तो ये सरकारी मीडिया नहीं है, जो बिकता है मीडिया में ज़्यादातर टाइम पे आपको वही दिखता है। रही बात आज के मैच की, तो वाकई जो नई पीढ़ी आई है उस पीढ़ी ने तो मतलब ऐसा पराक्रम दिखाया है।
हम्म।
आज दो बल्लेबाज जो छाए रहे इंडिया की तरफ से, जो भारत के एक समय तोते भी उड़ रहे थे, इसके बीच में भी दो बल्लेबाज छाए, एक Rishabh Pant, एक पृथ्वी शॉ। अब बहस वैसे हम लोगों की हुई थी पृथ्वी शॉ और Rishabh Pant को लेके, लेकिन आप देखिए एक चीज़ कि Rishabh Pant ने जिस तरह से बल्लेबाजी की आज, खासकर आखिरी सेशन में जिस तरह से प्रचंड और प्रतापी बल्लेबाजी की, उन्होंने एक बल्लेबाज को जो दूसरे छोर पे थे रहाणे, उनको भी फॉर्म में आने का मौका दिया।
हम्म।
चूँकि वो बहुत चढ़ के खेल रहे थे इसलिए रहाणे अगर स्लो भी खेल रहे थे तो शायद उतनी खल नहीं रहती शायद उनको आज़ादी मिल रही थी रहाणे को कि वो अपने हिसाब से लगे।
क्योंकि मैच के संदर्भ में
बिल्कुल।
हम्म।
एक तो ये था ना, जैसे आप हवाई जहाज़ अगर ट्रैवल करते हैं, आप एक घंटे की, डेढ़ घंटे की, तीन घंटे की या आठ घंटे की फ़्लाइट में जाते हैं, तो बीच में वो अनाउंसमेंट होती है ना कि जहाज़ की प्लीज़ दोबारा से पेटी बाँध लो क्योंकि we are about to hit air turbulence.
हम्म।
तो एक स्टेज आई थी जब इंडिया की टीम एयर टर्बुलेंस में घुस गई थी और शायद उस वक्त मैं देख रहा था, मतलब हम लोग भी तो इस Test मैच को बड़ा इजी ले रहे थे ना कि आएँगे जाएँगे और ख़त्म हो जाएगा।
हम्म
तो शायद वो एक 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 चीज़ दिख रही थी, यार हो रहा है हो रहा है, अचानक से एक आउट, अचानक से दो आउट, तीन आउट, चार आउट, वो टर्बुलेंस थी। ऐसा नहीं होना था कि इंडिया 190 all out हो जाता और West Indies आके मैच जीत जाता, लेकिन क्रिकेट में कभी भी कुछ भी हो सकता है।
हम्म।
और ये ना भूलें कि अगर इंडिया 311 25-30 रन की लीड इंडिया के अगेंस्ट चली जाती, इंडिया को चौथी बैटिंग करनी है और चौथी बैटिंग अगर आप थोड़ी सी विकेट हेल्पफुल हो जाए, पता नहीं चलता है जिंदगी में, कभी कभी सवा सौ रन भी चेज नहीं होते।
बिल्कुल।
तो उस लिहाज से वो एयर टर्बुलेंस से निकलना बड़ा ज़रूरी था। जैसे अनिल ने कहा, रहाणे के पास लाइसेंस था और मुझे लगता है कि रहाणे थोड़ा और एक्स्ट्रा मोटिवेटेड दिखे। हालांकि जिस तरह वो बैटिंग कर रहे थे, वो अपने ऊपर इतना प्रेशर बनाए जा रहे थे, इतना प्रेशर बनाए जा रहे थे, इतना प्रेशर बनाए जा रहे थे कि मुझे लग रहा था यार कहीं फिर वो ना हो जो हमेशा करते हैं कि मेहनत की और विकेट चली गई।
हम्म।
क्योंकि रहाणे को रन नहीं चाहिए, रहाणे को 40, 50, 70, 98, 99 नहीं चाहिए, उनको 100 चाहिए।
हम्म। सेंचुरी सौ चाहिए। हम्म।
क्योंकि उन्होंने इस दौरान 70 भी बनाए हैं, 50 भी बनाए हैं, लेकिन लोग कहते हैं यार 100 बनाए बड़ी देर होगी। 100 जो है ना वो 100 100 ही होता है।
क्योंकि सौ ही याद रखा जाता है, चालीस पचास।
एग्जैक्टली। तो अब देखिए, अब जैसे फॉर एग्जांपल पृथ्वी शॉ हैं, अभी मैं आज तक पे शो करके आया हूँ द ग्रेट सुनील गावस्कर के साथ।
हम्म।
उनको मैंने पूछा यही सवाल कि पृथ्वी शॉ ने 70 रन बनाए, उन्होंने कहा हाँ उन्होंने 70 रन अच्छे बनाए, लेकिन जिस खिलाड़ी को बचपन से आदत है ना 100, 150, 200 और बनाते रहना, उसके लिए हर बैट्समैन के लिए कहते हैं जब आप Test क्रिकेट में बैटिंग करने जाते हैं ना, आपको 100 दिख रहा होना चाहिए।
सौ की। हम्म।
आप जीरो पे भी आउट हो सकते हैं, 25 पे भी आउट हो सकते हैं, 70 पे भी आउट हो सकते हैं, लेकिन आप 70 अगर बनाते हैं, उनका कहने का मतलब ये था, और उस शॉट पे आउट होते हैं तो वो गलत है।
हम्म।
उन्होंने कहा कि आज अच्छा हुआ कि पृथ्वी शॉ के करियर में बहुत जल्दी ये फेज आया, जहां पर उनको लगा होगा यार 70 रन बनाने कितने आसान है,
इसीलिए उन्होंने कहा भी हाँ।
हम्म।
लेकिन एक गलत शॉट मार के, मतलब गलत शॉट जो भी है वो शॉट सिलेक्शन उनकी गलत हो गई, आउट हो गए।
शॉर्ट सिलेक्शन गलत।
उन्होंने कहा अब पृथ्वी शॉ जो है जिस स्कूल से आते हैं, अब वो समझेंगे कि नहीं 100 बनाना है, 150 बनाना है, 200 भी बना सकता हूं, ये चीज। और ये पृथ्वी शॉ ने बाद में बोली भी बात।
समझा उन्होंने इस चीज़ को। और विक्रांत वो सवाल उनसे पूछा नहीं गया था।
हम्म।
उन्होंने खुद से उसका आंसर दिया। कोई और सवाल पूछा गया था।
बिल्कुल
उन्होंने कहा कि अब मैं फ्यूचर में कोशिश करूँगा कि मैं शॉर्ट सिलेक्शन या सिली मिस्टेक्स ना करूँ।
जी।
मैं सौ के इतना करीब था और वहाँ पे वो कर दिया। तो उन्होंने रियलाइज़ किया उस चीज़ को और वो समझेंगे तो ये तो अच्छा होगा।
देखिए ये वेस्ट इंडीज, शायद West Indies इतना बड़ा स्ट्रगल नहीं है, West Indies इतनी बड़ी चुनौती नहीं है, इसलिए भी क्योंकि आप अपने घर पे खेल रहे हैं।
उन्होंने अपनी फिफ्टी से पहले भी एक शॉट खेला था गलत। हम्म। हम्म।
अपने घर पे कोई और बड़ी टीम भी होती तो कंपैरेटिवली हम भी जानते हैं यार विदेश में जाके और अपने घर में थोड़ा सा सिचुएशंस कैसी होती कंडीशंस Rishabh Pant ने भी तो सबक लिया है।
हम्म। हम्म।
जो बानवे रन उन्होंने बनाए और बानवे पर खड़ी करके आउट हो गए आज जब वो बैटिंग कर रहे थे मैं सुन रहा था कमेंट्री हिंदी में अनिल भी सुन रहे होंगे चवालीस पे खेल रहे थे और सुनील गावस्कर उस वक्त कमेंट्री कर रहे थे हिंदी में मुरली कार्तिक के साथ।
हम्म। हाँ मैंने भी सुना था।
गावस्कर ने बोला उन्होंने बोला कहते अब ये छक्का मारेगा अब ये मारेगा ही मारेगा अब ये मारेगा मारेगा।
छक्का मारेंगे। फिफ्टी के।
वो अड़तालीस तक पहुँच गए या फोर्टी नाइन तक पहुँच गए।
हाँ। हम्म।
तो सनी भाई ने कहा अब तो मारेगा ही मारेगा।
हम्म।
Rishabh Pant ने दुक्का लिया। आप समझ रहे हैं कि इसे कहते हैं चीप रन्स। कई बार ना जब रन वहाँ पे होते हैं तो हमें लगता है यार ये ले चौका यार ये ले छक्का। आज Rishabh Pant की बैटिंग में भी वो चीज दिख रही थी रिस्ट्रेन करूँगा।
हम्म।
मैं मुझे पता है मेरे लिए रन है मैं टांग रख के इधर भी मार सकता हूँ टांग रख के इधर भी मार सकता हूँ बट मैं मारूँगा ही नहीं।
हाँ। जिसके लिए मतलब वो जाने जाते हैं आज वो वैसा नहीं खेले।
मैं बैटिंग करूँगा मैं बैटिंग करूँगा।
हाँ। हम्म आराम आराम।
शायद उन्होंने सुन लिया था कि हम लोग पिछले दिनों में जो Rishabh Pant के बारे में वर्सेस चर्चा हुई है जो दो लोग इधर होते थे।
सेम वैसा ही खेले सर Rishabh Pant जैसा हम बात कर रहे थे कि विराट कोहली इंग्लैंड में खेले हैं।
पहले Test नहीं विराट का मतलब विराट का विराट और आज Rishabh Pant versus Rishabh Pant but हाँ Rishabh Pant कभी भी चाहते राशिका वो दो तीन छक्के कभी भी मार देते।
विराट कोहली के लिए हम हाँ Rishabh Pant का Rishabh Pant. मतलब खुद को रोक के थोड़ा संभाल के। हम्म। मार देते हैं हाँ।
उन्होंने नहीं मारे।
हम्म।
उन्होंने कहा कि देखिए कई बार क्या होता है हो सकता है कि जैसे अनिल ने कहा Rishabh Pant भी इस बात को समझते होंगे कि लोगों ने
एक ही सवाल उठता है कि क्या डिफेंस है उनके पास? क्या वो तलवार की ढाल है?
देखिए वो अपने आप को अपने आप को समझाना आपके पास फरारी है।
तो आज तलवार की ढाल दिखी तो है दिखी तो है।
हम्म।
ये बहुत छोटी उम्र में मुझे किसी ने समझाया था कि आपके पास फरारी है और आप गाड़ी आराम से चलाओ ये आपका सबसे बड़ा इम्तिहान है। मेरे पास सारी सारी शॉटें हैं पर मैं वो खेलूं ना ये मेहनत करूँ। पानी आप डालते हो पौधे को छोटे से बड़ा करते हो ना रातों रात तो वो अमरूद का पेड़ ऐसा नहीं है कि सुबह अमरूद दे देगा उसमें वक्त लगेगा।
हम्म। हम्म।
उस वक्त का अगर आप इंतजार कर पाओ संयम रखो वो Rishabh Pant ने किया है और शायद पृथ्वी शॉ को अगली पारी में करना।
और जिसका इंतज़ार खत्म नहीं हो रहा है वो है केएल राहुल जिनका इंतज़ार खत्म होने का।
संयम लेकिन संयम की बात आपने की है सर। हाँ केएल राहुल के लिए कब तक हमको संयम रखना होगा?
आपने इतना उनका पक्ष भी लिया इतने सारे आपने स्पोर्ट्स तक ऑफिशियल के ऊपर उनके
<laughs>
पोस्ट भी लगाए फिर भी केएल राहुल जो
हम्म।
थोड़ी देर के लिए थोड़ी देर के लिए अच्छा नहीं होगा कि केएल राहुल वो पोस्ट्स भूल जाए सोशल मीडिया भूल जाए ये बनावटी ग्लैमर को भूल जाए और अपने ऊपर काम करें।
है मतलब कहाँ तो एक तरफ़ हम कह रहे हैं कि West Indies किसी के लिए चुनौती है ही नहीं शायद चुनौती है ही नहीं हम अपने देश में खेल रहे हैं। लेकिन वही टीम चुनौती बन गई है।
लेकिन सर I am sure KL Rahul अपने ऊपर काम करते होंगे ना वो सोचते होंगे कि मुझसे यही गलतियाँ बार बार
लेकिन जब आपने कहा विक्रांत कि के राहुल थोड़े दिन के लिए भूल जाएँ, जैसे एक ड्रेसिंग रूम होता था चार पाँच छः साल पहले कि एक जनरेशन होती थी, उसके बाद दूसरी जनरेशन, फिर तीन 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 जनरेशन साथ साथ करती थी। तो हो सकता है किसी बड़े खिलाड़ी ने किसी को छोटे को बोल दिया, यार एक काम करो, तीन महीने के लिए बंद कर दो।
चूँकि सब लोग साथ साथ के हैं तो उसमें से शायद ये कोई दूसरे को कह नहीं पाता हो।
नहीं, जनरेशन डिफरेंट है।
हम्म।
ये जनरेशन डिफरेंट है और इस जनरेशन की ताकत है Rishabh Pant और पृथ्वी शॉ।
हम्म।
और भी हैं मतलब और भी यंगस्टर्स हैं। तो ये नई जनरेशन फियरलेस नहीं होगी तो इस जनरेशन में ऐसे इस तरह के चैंपियंस नहीं आएँगे। ये जनरेशन दबके रहने वाली नहीं है।
नहीं, लेकिन ये
सोशल मीडिया पे अगर सपोज़ कीजिए विराट कोहली आपके हार्दिक पांड्या और के राहुल और भी खिलाड़ी अगर सोशल मीडिया पे एक्टिव है तो वो बुरी बात नहीं है।
हम्म। ओवर एक्टिव वाली बात है कि एक बार हाँ।
बुरी बात नहीं है, वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए। अब विराट कोहली है, विराट कोहली का पता है हमने यार उन्होंने बैटिंग करने जाना, पैंतालीस रन को आज फेलियर गिना जा रहा है, आपको पता है? हमने, मैंने आज आज तक का शो किया है साढ़े सात बजे का, विराट कोहली का एक बार भी नाम नहीं लिया गया, उन्होंने पैंतालीस रन बनाए, लेकिन वो विराट कोहली है, हमें तो सौ चाहिए।
हम्म।
तो अपने सोशल मीडिया एक्सपर्ट से ही पूछते हैं।
सौ चाहिए।
राशिका से।
कि टीम हारी और आपने बोल दिया हैप्पी बर्थडे ईशांत।
राशिका आप तो उनको बहुत फॉलो करती हैं
ओवर एक्टिव
किसको?
के राहुल को जो उनकी पिछली पोस्ट हैं वो क्या कह रहे हैं कि मतलब मिस्टर गावस्कर का आकलन था कि उनके दिमाग में ही कुछ चल रहा है कि जो जो भी प्रॉब्लम है उनकी
हाँ।
मेंटल और टेक्निकल दोनों है।
मानसिकता में प्रॉब्लम है। हाँ तो आपके हिसाब से क्या चल रहा है?
पिछली पोस्ट तो उनकी बहुत ही फास्ट थी।
क्या?
हाँ हाँ।
दस सेकंड में उन्होंने तीन रन लिए थे लेकिन वो वहाँ लेकर यहाँ क्यों नहीं दिखता वो मुझे पता नहीं है। बट
आपको लगता है कि वो
पेस में जो डिफरेंस है।
हाँ हाँ।
स्पेस में है जिसको बोलते हैं good space I mean good space वो आपको लगता है कि है वो
हाँ।
गुड स्पेस में तो है मेरे ख्याल से लेकिन सब मेरा वही क्वेश्चन है कि क्या हम जैसे बैठकर देखते हैं हमें पता है कि केएल राहुल वही सेम गलतियाँ कर करके वापस से आउट हो रहे हैं बार बार केएल राहुल को भी तो दिखता होगा ना कि
स्पेस में?
बिल्कुल दिखता होगा, बिल्कुल दिखता होगा और वो परेशान होते होंगे।
उनके आज जब वो आउट हुए तो आपके बैटिंग कोच का भी वो दिखाया गया विजुअल स्क्रीन पे।
पैरों तले ज़मीन खिसक चुकी है।
उन उनकी भी उनका भी चेहरा दिखाया गया उनको भी दिखाया लेकिन ये नहीं हाँ।
पता क्या होता है राशिका, कॉन्फिडेंस चला जाता है, अपने ऊपर से विश्वास ही हट जाता है, क्योंकि ये हो, ये हर किसी के साथ आता है। केएल राहुल के साथ अब आया है, केएल राहुल ऐसा नहीं है कि इस स्लम्प से गुजर निकल नहीं सकते, निकल सकते हैं,
हाँ सही बात है।
हम्म।
निकल सकते हैं। और विराट कोहली भी ऐसी तो इंग्लैंड में 2014 में थे ना, तो किसी के साथ भी हो सकता है।
हाँ। हम्म रिलेटेड
द ग्रेट राहुल द्रविड़, जिन्होंने इंग्लैंड में अपने आखिरी सीरीज में इतने रन बनाए, इतने सौ बनाए, अपनी जो करियर की आखिरी सीरीज थी इन ऑस्ट्रेलिया, उसमें बोल्ड ही होते रहे, बोल्ड ही होते रहे, बोल्ड ही होते रहे।
हम्म। अंदर
किसी के साथ भी हो सकता है।
हम्म।
केएल राहुल यंग है, केएल राहुल में टैलेंट है, लेकिन केएल राहुल को टेक्निकल और मेंटल, वो जो सुनील गावस्कर ने बात बोली है वो देखना पड़ेगा।
एग्जैक्टली टैलेंट है।
मैंने ट्वीट भी किया, एग्जैक्ट मैं वर्ड टू वर्ड जो समझ पाया उनका, उन्होंने ये कहा कि टेक्निकल प्रॉब्लम है कि उनका सिर गिर रहा है ऑफ स्टंप पे। जब आपका सर ऑब्वियसली ऑफ स्टंप पे गिर जाएगा, आपका पैर भी उधर ही जाएगा। जब आपका पैर उधर जाएगा तो आपको अक्रॉस द लाइन खेलने की आदत हो जाएगी। आपका बैट ऑब्वियसली वो है ही है, आप इधर कम खेलेंगे, आप कैंची बन जाते हैं, जो कहते हैं ना कैंची पैर की, वो वहीं पे एलबीडब्ल्यू और बोल्ड हो रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि केएल राहुल की बैड लक चल रही है। कई बार क्या होता है, आपकी बैड लक होती है। जैसे आप Ajinkya Rahane फॉर एग्जांपल, यार इधर शॉट मारा इधर कैच हो गया, फ्लिक मारा इधर कैच हो गया, मतलब वो कॉन्फिडेंस चला गया।
हम्म।
इनके तो कॉन्फिडेंस इसलिए गया है क्योंकि टेक्निकली इनकी खेल में वो दिख गया है, वो
एक ही तरह से आउट हुए।
प्रॉब्लम है।
गेंदबाजों को दिख गया है कि भाई केएल राहुल को यहां से अंदर लाना है, पहले आप बाहर डालते रहो, यहां से अंदर ले आओ, वो कैंची बन जाएगी पैर की।
हम्म।
तो ये ऐसा नहीं है, ये तो ये स्कूलों क्रिकेट में भी ऐसा होता है, बच्चे का सिर ऐसे जा रहा है वो ठीक कर लेता है। लेकिन दिक्कत ये है कि जब आपके दिन खराब चलते रहें, आप बार बार उसी तरह से आउट होते रहो, आपका उप-, अपने ऊपर विश्वास हट जाता है।
हम्म। हम्म।
पृथ्वी शॉ सामने से चौके पे चौका मार रहा, पृथ्वी शॉ कल का बच्चा,
बिल्कुल।
हम्म।
इकसठ रन आपके सलामी बल्लेबाजों ने जोड़ दिए। केएल राहुल ने कितने रन बनाए?
चार रन
चार।
चार रन।
केएल राहुल चार रन और पृथ्वी शॉ, मतलब अब अंदाजा लगे कॉन्फिडेंस कैसे जाता है।
हम्म।
आपको इतने सेल्फ डाउट्स हो जाते हैं, आप अपने माइंड में वही सोची जा रहे हैं उसको बैटिंग करते हुए, यार वो अंदर आएगी बॉल, वो यार मैं ऐसे हूं, that is it.
और बहुत सरप्राइजिंग है वैसे, आमतौर पे भारत के बल्लेबाज पैड्स पे आती हुई गेंदों के खिलाफ बहुत अच्छे हैं, वो रहे हैं, तकरीबन रहे हैं, ज्यादातर टाइम पे रहे हैं कि मतलब पैर पे आई गेंद को ऑन साइड पे खेल रहे थे।
नहीं, यही तो गलत है, यही तो गलत है, और वहीं पे वो फंस रहे हैं।
और वो
डिबेट शुरू है इससे पहले सर ने मान लिया, नहीं रहे हैं। <laughs> मैं रहे की बात।
नहीं नहीं फैक्ट है, क्योंकि देखिए उनका सिर तो गिर रहा है, और जब आप ऐसे होते हैं तो आपका, आपकी बॉडी अचानक से ऐसे जाएगी ही जाएगी, आप अक्रॉस द लाइन ही खेल, यहां से कवर ड्राइव थोड़ी मार देंगे आप।
हाँ। हम्म। हम्म।
और कवर ड्राइव भी उनके कई आप देखिए, जैसे उन्होंने इंग्लैंड में भी सौ बनाया था, वो पारी बड़ी शानदार थी, बड़ा उन्होंने कई ऐसी शॉटें खेली थी जो बॉडी से दूर ही खेल गए थे।
हम्म।
वो दिन होता है आपका चलता रहता है,
और पता है ना, देखने में भी वो मतलब एटीट्यूड उनका फॉरेनर्स वाला है, और उनकी प्रॉब्लम भी जो शुरू हुई ना टेक्निकल, वो भी किसी फॉरेनर प्लेयर जैसे ही हुई है। रिकी पोंटिंग को एक टाइम पे ऐसे ही आउट करते थे आप ईशांत शर्मा, मतलब पैड पे गई गेंद और आउट, पैड पे टकराती थी और ले जाते थे वो, मतलब रिकी पोंटिंग चाह के भी उनसे पार नहीं पाते थे।
हम्म।
हम्म।
वैसे ही वो रिकी पोंटिंग को हरभजन ने भी पकड़ लिया था, उनके अंदर आती हुई गेंदों पे ओबियसली हरभजन ऑफ स्पिन करते थे, वो पकड़े जाते थे। आमतौर पे भारत के बल्लेबाज अंदर आती हुई गेंदों से, विक्रांत सर ने जैसा कहा, वो आखिरी बार दिखा था, वो राहुल द्रविड़ का ही दिखा था, वो आखिरी सीरीज थी, उसके बाद तो उन्होंने संन्यासी ले लिया था। इसको निपट जाना चाहिए क्योंकि ये बहुत ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसको निपटने के लिए बात वही है कि Test मैचेस में जाके आप सोचेंगे कि अगली पारी में मैं शायद इससे निकल जाऊंगा, वो नहीं होगा, उसको जाके जाना पड़ेगा रिकवर।
वो नहीं होता। मुझे लगता है कि जो न्यूजीलैंड जा रही है ना टीम आपकी इंडिया ए, उसमें केएल राहुल और मुरली विजय दोनों को भेजना चाहिए।
उनको भेज देना चाहिए।
ऑब्वियसली आप, अ, पृथ्वी शॉ को भी भेजिए, क्योंकि मयंक अग्रवाल के लिए बैड लक ये हुई है कि केएल राहुल ने रन नहीं बनाए।
कि हाँ अभी हम्म रन नहीं बनाए।
अगर केएल राहुल ने इन दो Test मैचों में रन बना दिए होते तो मयंक अग्रवाल ऑस्ट्रेलिया की फ्लाइट में होते।
पक्का। हम्म।
अब अनफॉर्चुनेटली मुझे लग रहा है चूंकि केएल राहुल ने रन नहीं बनाए, केएल राहुल तो ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, पृथ्वी शॉ भी जाएंगे, लेकिन तीसरी जो टिकट है उस बिजनेस क्लास में, अ, जिस भी एयरलाइन में जाएंगे, सिंगापुर, क्वांटास या एयर इंडिया, उसमें वो मुरली विजय की टिकट हो सकती है।
हम्म। मुरली विजय। हम्म। हम्म।
चलिए, उनकी तो बैड लक हुई, लेकिन मुझे लगता है कि गुड लक अगर किसी की हुई है उनके खराब फॉर्म की वजह से, केएल राहुल के इस तरह से गिरते प्रदर्शन से, वो दो हिसाब से पृथ्वी शॉ को हुई है। एक तो वो Test में परमानेंट आपको कुछ दिन के लिए ही सही है, पर जितना आगे बढ़ते हैं जान नहीं पता।
नहीं, पृथ्वी शॉ तो वैसे भी परमानेंट रहते हैं, अगर केएल राहुल परफॉर्म करते तो भी।
पृथ्वी शॉ अब आपके अब आपको ना वनडे में भी आ जाएँगे दो वनडे के बाद क्योंकि बैकअप ओपनर ही सही। अभी आपने के राहुल को बैकअप ओपनर ही रखा है ना बैकअप ओपनर क्योंकि आ, कुछ हो गया आपके शिखर धवन या रोहित शर्मा को तो तीसरा बंदा है जो ओपनिंग कर सकता है। तो मुझे लगता है कि आप बैकअप ओपनर के लिए आप राहुल की तरफ़ नहीं जाएँगे पृथ्वी शॉ की तरफ़ जाएँगे।
अनिल ने कम से कम दो घंटे में मेरी बात से थोड़ा सा ये तो है कि मिडिल ऑर्डर नहीं ओपनर।
अगर ओपनर के लिए भी सही तो भी मैं कह रहा हूँ टीम में तो आ रहे हैं।
ओपनर।
जैसे भी आ रहे हैं टीम में तो आ रहे हैं। उस बंदे ने टीम के दरवाजे खोल दिए।
बड़ी बात बताऊँ आपको अनिल, आपको एक बात बताऊँ, लेकिन अगर आप टोटलिटी में इंडियन क्रिकेट देख रहे हैं ना, इंडियन क्रिकेट का भविष्य और फ्यूचर देख रहे हैं, आप पृथ्वी शॉ को अभी उस रास्ते पे मत डालिए, पृथ्वी शॉ को छोड़ दीजिए।
हम्म मत डालिए।
पृथ्वी शॉ को देखिए, हर इंसान का टेम्परामेंट स्किल डिफरेंट होती है। अभी आप पृथ्वी शॉ को तराशिए, उन्हें सुनील गावस्कर बनाइए, आप उनको बनने दीजिए सुनील गावस्कर, क्योंकि Prithvi Shaw is a gem.
और अल्टीमेटली तो उन्हें आना ही है।
अभी आप उनको रश मत कीजिए, मेरे ख्याल से अभी उनको रश मत कीजिए, वो बेहतर
हम्म।
कई बार ना सर आपको फास्ट ट्रैक करना पड़ता है जिसमें अगर आप काबिलियत दिख रहे हैं एक टाइम पे सचिन तेंदुलकर को भी फास्ट ट्रैक किया गया ना आज की तारीख में।
होगा। चलो खैर वो जो भी है, आई वुड मच रादर, मैं ये चाहूँगा कि रादर देन वो वनडे टीम के बैकअप ओपनर के तौर पर पंद्रह में वो पानी पिलाते रहें, न्यूजीलैंड जाएँ इंडिया ए के साथ।
हम्म।
न्यूजीलैंड तीनों ओपनर को भेजो आप, पता नहीं मयंक अग्रवाल का, I don't know selectors का क्या है, मुरली विजय, केएल राहुल और पृथ्वी शॉ, मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलिया आप इन तीन ओपनर्स के साथ जाएँगे,
हालाँकि विराट कोहली का भी ये मानना है कि पृथ्वी शॉ को आप फ़िलहाल क्रिकेट एंजॉय करने दीजिए, उनको जल्दबाजी किसी भी स्तर पे आप मत करने दीजिए। ऐसा ना हो कि एक उभरता हुआ खिलाड़ी कहीं उस सबसे दब जाए।
क्योंकि यार आप हर रोज अब उनसे सौ उम्मीद करेंगे ना, आप हर हर बार उनसे उम्मीद करेंगे पृथ्वी शॉ सौ, पृथ्वी शॉ सौ, हो सकता है पृथ्वी शॉ के भी दो इनिंग खराब जाए, हाँ, उस वक्त हमें पेशेंट रहना होगा।
बिल्कुल।
केएल राहुल के साथ बहुत पेशेंस दिखाई गई है, बहुत ज्यादा पेशेंस दिखाई गई है केएल राहुल।
पृथ्वी सौ सौ। केएल राहुल।
आंकड़े मैं लेकर नहीं आया, इस साल Test क्रिकेट में सत्रह पारियां खेले हैं, तीन सौ सतासी रन है उनके केएल राहुल के।
देखिए पेशेंस किसको दिखाना होता है? पेशेंस हमारी अपनी बातों को दिखाना है तो तो कोई पेशेंस की बात नहीं। पेशेंस अगर दर्शकों को दिखाना है तो वो भी कोई बात नहीं। अल्टीमेटली किसके पेशेंस मायने रखते हैं? वो है कि आपका टीम मैनेजमेंट आपके साथ है कि नहीं। टीम मैनेजमेंट अगर आपके साथ है अगर पेशेंस वो दिखाता है तो क्या प्रॉब्लम है?
टीम मैनेजमेंट ये अच्छा है, ये टीम मैनेजमेंट अच्छा है, ये टीम मैनेजमेंट अच्छा है, ये यंगस्टर्स को बैक करेगा।
वो जिसको भी दिखा
और दूसरी बात यह है कि मैं भूल ही गया क्या कह रहा था,
टीम मैनेजमेंट बैक करेगा।
नहीं उससे पहले क्या कह रहा था,
पेशेंस की बात हो रही थी कि पेशेंस हम्म।
नहीं केएल राहुल, केएल राहुल के सत्रह पारियों में तीन सौ सतासी रन है इस साल Test क्रिकेट में,
हाँ। हम्म।
जिसमें एक सौ और एक पचास।
एक सौ और एक पचास, अफगानिस्तान का पचास और ओवल का सौ, डेढ़ सौ, तो दो सौ रन माइनस हो जाते हैं उनके पंद्रह पारियों में एक सौ अस्सी रन है,
हम्म। हम्म।
हम्म।
एक सौ अस्सी रन। और एक यंग टेक्निकली करेक्ट ओपनर, हमें हम हमें नहीं लगता था कि केएल राहुल टेक्निकली करेक्ट है, अपराइट है और बैक फुट और फॉरवर्ड दोनों खेलते हैं, लेकिन ये साल अगर आपका इसी तरह से चलता रहा तो वहाँ पे पेशेंस नहीं, वहाँ से पेशेंस खत्म हो जाएगी ना।
विराट से सिर्फ़ 800 रन विराट से 800 रन दूर होंगे।
पेशेंस तो आपके कप्तान के पेशेंस तो आपके कप्तान का भी जा रहा होगा जिन्होंने
हाँ और इनिंग ज़्यादा खेले होंगे।
आठ सौ रन।
इतना भरोसा किया
हाँ जाएगा
साल भर में हज़ार से ज़्यादा रन बना दिए उन्होंने।
इतना भरोसा किया उसके बाद भी
जाएगा। क्योंकि क्या होता है ना, एक पैच आता है, एक आता है एक पूरे दौरे का पैच, जैसे इंग्लैंड में हुआ, नौ पारियों में फेल हुए, चलो यार दसवीं में सौ बना दिया, आपने कहा चलो सब खून माफ़।
हम्म।
लेकिन यहाँ पे ज़ीरो और चार और आउट होने का अंदाज, मैं वही कह रहा हूँ, जब देखिए ये खबर तो फैल जाती है ना एकदम
हम्म।
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल।
कि इस खिलाड़ी को ये गेंद नहीं पसंद, फिर दुनिया छोड़ती नहीं है आपको, फिर दुनिया नहीं छोड़ती।
हम्म।
अब ऑस्ट्रेलिया अगर वो ऑस्ट्रेलिया कोई आसान थोड़ी है क्रिकेट खेलना, इन्होंने सौ ज़रूर बनाया था अपने पहले दूसरे Test मैच में वहाँ पे सिडनी में, बट ऑस्ट्रेलिया में Test क्रिकेट खेलना, नया बॉल खेलना आसान नहीं है। आपका जब दिल में, आपके जहन में इतने सारे सवाल हों, बहुत मुश्किल हो जाता है। पता नहीं, पृथ्वी शॉ तो एडिलेड Test मैच में उनको ओपन करना चाहिए। अब एक बड़ा सीरियस सवाल है विराट कोहली, रवि शास्त्री के सामने और इवन एम एस के प्रसाद के सामने कि यार वो दूसरा ओपनर कौन होगा। हालाँकि हो सकता है के राहुल को ही तवज्जो दी जाएगी पहले, पर मयंक अग्रवाल का मुझे लग रहा है कि बैड लक ये हो गई कि के राहुल ने रन नहीं बनाए, और के राहुल के रन ना बनाने से हो सकता है Murali Vijay, but again New Zealand जो इंडिया ए की टीम जा रही है, पता नहीं सिलेक्टर्स आगे सोच रहे हैं, क्या सिलेक्टर्स इतनी हिम्मत तो नहीं दिखा देंगे कि वो कहेंगे यार पृथ्वी शॉ और मयंक अग्रवाल के साथ ओपन कर लो, वो सुसाइडल हो सकता है।
हम्म।
मयंक अग्रवाल, ड्यू अपॉलोजी, मैं उनके साथ अनफेयर नहीं होना चाहता हूं, बट शायद मयंक अग्रवाल के लिए अनफेयर होगा। अगर आपने ऑस्ट्रेलिया में उनसे ओपन कराना था, फिर यहां ओपन करा लेते। आपने पृथ्वी शॉ को इंग्लैंड में नहीं खिलाया, यहां खिलाया, कम से कम एक सौ और एक सत्तर तो लेके जाएंगे ना यार कहने को।
हम्म।
मयंक अग्रवाल सीधा ऑस्ट्रेलिया में आप डेब्यू करवाओ और सामने पृथ्वी शॉ, दोनों जो भी है, दो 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 ओपनर जो दो Test मैच खेले हों, बहुत अनफेयर होगा मिडिल ऑर्डर के साथ भी और उनके साथ भी। आपको मुरली मुरली विजय की चार पारियां फेल हुई, साउथ अफ्रीका में ओके ओके थे, बट तजुर्बा तो है ही है ना, उम्र भी तो चौंतीस साल ही है, कौन सा कोई चालीस साल हो गई।
बिल्कुल है बिल्कुल बिल्कुल है बिल्कुल।
सचिन चालीस साल तक खेलते रहे, राहुल द्रविड़ आई थिंक थे थर्टी नाइन जब तक खेलते रहे, तो हर्ज क्या है? मुरली विजय अगर अगर बैट में बॉल लग रहा है खिलाओ, और क्या।
और हर जगह रन बनाए हैं पेशेंस के साथ रन बनाए हैं
तो
और
टेक्निकल
राशिका आपका सवाल ये था कि
बैट्समैन की बात, ये वहाँ सवाल मेरा ये है कि बैट्समैन की बात हमने बहुत कर ली, सब बॉलर्स की बात तो शुरू भी नहीं की अभी हमने।
हम्म West Indies के बॉलर या इंडिया के?
नहीं नहीं, इंडिया के, West Indies.
नहीं वैसे आपने चैट की शुरुआत उससे की थी कि कल इंडिया हावी हो पाएगी कि नहीं?
हाँ।
उस पर चर्चा है।
इंडिया भाग गया, इंडिया ने फ्लाइट ले ली, टर्बुलेंस से निकल गई ना वो।
भाग गया। हम्म।
आपकी फ्लाइट जब वो थोड़ी देर टर्बुलेंस में हिट करती है,
दूसरा तो नहीं आएगा कोई
हम्म हम्म।
नहीं आप मतलब यार होने को कुछ भी हो जाए, बट
लेकिन ये दोनों सौ होने
नहीं बहुत मुमकिन है कि आप
मैं बताऊं कोई बड़ी बात नहीं है, पांच सौ रन बना दो आप,
ये दो सेंचुरीज बहुत ज़रूरी है अब।
हाँ सेकेंड बैटिंग ना करनी पड़े ये संभव है।
ये भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है।
ये भी संभव है कि
आप जानते ही हैं यार, आप जानते ही हैं, इन दोनों ने अगर आके कल बीस मिनट बैटिंग करनी है। देखिए सुनील गावस्कर एक और बात बोल रहे थे जब इनके अस्सी बयासी रन हो गए थे और दिन में खत्म होने में छह ओवर बाकी थे Rishabh Pant बैटिंग कर रहे हो
छह ओवर बाकी थे।
हमें लग रहा था कि हाँ।
अस्सी बयासी पे। Rishabh Pant ने आज वो वो किया जो
जो हम चाहते थे,
अनएक्सपेक्टेड
जो जो दुनिया सोच नहीं रही थी।
जो एटलीस्ट मैं चाहता था इतने दिनों से।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ।
उन्होंने कहा मैं नहीं बनाऊँगा आज सौ जाओ।
हम्म।
ठीक है।
ये ये कॉन्फिडेंस है। उन्होंने कहा मैं आज आराम से खेलूँगा नहीं बनाता जाओ कल बना दूँगा।
अपने आप को उस स्तर पे तरसाना ये बहुत बड़ी बात है।
कल यार आठ दस बॉलें तो खेलनी है दोनों को।
नहीं नहीं, उन्होंने जो आज उन्होंने पारी खेली है ना, ये उनको भी आगे चल के बहुत अच्छा रहेगा।
बिल्कुल।
एक तो Test के लिहाज से भी, दूसरे अगर आप वनडे में आते हैं और मान लीजिए कि आपकी वाकई जल्दी विकेट गिर जाते हैं तो कॉन्फिडेंस तो रहेगा ना कम से कम, ठीक है इसके पास डिफेंस भी है,
हम्म।
हम्म।
ऐसा नहीं कि हर गेंद को उठा के ही मारेगा।
नहीं तो आज उन्होंने अपने तरकश में
अच्छी बात है ना
हालांकि
एक और तीर डाल दिया है।
कि हम्म, अच्छी बात है ना सर कि वो गलती नहीं कर रहे जो उन्होंने पिछले मैच में की थी।
बिल्कुल, हालांकि वो जब यहाँ तक आए हैं, इंडियन टीम तक आए हैं, तो ऑब्वियसली किसी ना किसी तरह का डिफेंस भी उनके में अंदर होगा ही होगा, ऐसे तो कोई नहीं आता, डिफेंस होगा, लेकिन बड़े स्तर पे, इस स्तर पे उनका डिफेंस दिखा नहीं था जो आज दिखा है कम से कम।
पिछले मैच में सेंचुरी से चूक गए थे वो। हम्म।
अलग माइंडसेट के साथ खेलते रहे थे वो बिल्कुल।
ये अलग बात है कि एक कैच भी उनका छूटा, करीब कुछ 24 या 29 रन पे थे, और उसके बाद तो फिर वो उन्होंने अपना
हाँ मतलब पार्ट ऑफ़ द game.
अगर कुछ सवाल आ रहे हैं तो
मौका नहीं दिया।
मयंक शर्मा कह रहे हैं कि के राहुल को इतना बैक किया जाता है लेकिन मुरली विजय को नहीं किया जाता बैक।
नहीं यार ऐसा नहीं है कि केएल राहुल को ही किया जाता है मुरली विजय को भी किया गया विराट कोहली को भी एक टाइम पर किया गया था Ajinkya Rahane को नहीं किया गया क्या बैक?
मयंक शर्मा किया गया था।
पुजारा को भी किया गया बैक? वो यार टीम मैनेजमेंट की एक सोच होती है उनको कई बार क्रिकेट कई बार क्या ज़्यादा क्रिकेट तो वो बेहतर जानते हैं हम लोगों से। बट ऑब्वियसली आई थिंक ये ब्रेक पॉइंट आ गया अब। केएल राहुल का अब ब्रेक पॉइंट आ गया है क्योंकि इंग्लैंड में वो वो दौरा था दौरा था उन्होंने सौ बना दिया ना डेढ़ सौ बना दिया। सौ और डेढ़ सौ गिने जाते हैं यार लेकिन उसके बाद फिर ये दो पारी हैं। और कई बार हो सकता है केएल राहुल आज इतने अंदर से टूट चुके हों कि खुद ही बैटिंग करने की हिम्मत नहीं हो।
और एक बात और है,
ऐसा भी हो सकता है सर कि इतना टूट चुके हो कि ऑस्ट्रेलिया में बहुत स्ट्रांग है, वो हमें नहीं पता है।
पता देखिए एक
हो
कुछ भी हो
बात, एक
सकता है,
सकता है बट पता नहीं आसान
बात और गौर करने की है, एक
हो सकता है।
तो नहीं है।
बात और गौर करने की है सर, केएल राहुल इंग्लैंड दौरे पे पहला मौका उनको Test में कैसे मिला? उनको मिला पुजारा की जगह पे उनको मौका मिला, ठीक है।
बिल्कुल।
तो जिस बंदे की जगह पे आया हो ना, कई बार वो भी प्रेशर आता है कि यार मैं पुजारा की जगह पे आया हूँ, मुझे फेल नहीं होना है, कम से कम अपने आप को जस्टिफाई करना है, फेल हो गया। दूसरे मैच में आए, ओपनर की जगह है, शिखर धवन की जगह है कि शिखर चलो फेल हो गया था, शिखर धवन की जगह मैं आ रहा हूँ, मुझे पास होकर दिखाना है। जो कहते हैं ना कि आप नए यंगस्टर्स को फियरलेस क्रिकेट खेलने दो, उन पे प्रेशर मत बनाओ, वो जैसा खेलते हैं जैसा चाहते हैं वैसा करने दो, लेकिन वो प्रेशर तो है आपको, आपको नहीं, आप, आपको मान लीजिए आप श्वेता यहाँ बैठी हो, रोज शो करती हो, उनकी जगह पे आपको लाया गया, ठीक है, तो आप पे प्रेशर तो रहेगा ना कि मैं श्वेता की जगह बैठी हूँ, जो आप जैसे करती हो और जैसे आप करती ले सकती हूँ, लेकिन ज्यादातर लोग नहीं ले पाते ना, वही दिक्कत है उनके।
ये कैसा प्रेशर है सर? ये तो जबरदस्ती का, ऐसा तो हर प्लेयर पे प्रेशर है ना कि आपको टीम में रहना है तो परफॉर्म करना है। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। तो मैं उसको अपॉर्चुनिटी भी तो ले सकती हूँ। हाँ।
एक मैच में आपने पुजारा की जगह पे खिलाया, दूसरे मैच में शिखर धवन की जगह पे खिलाया, उस बंदे पे एक्सपेक्टेशंस का बोझ बढ़ता ही गया।
और ये भी डिपेंड करता है कि बॉस आपको जब हाँ।
हम्म।
सानिया मिर्जा ने पूछा था ना एक बार सचिन तेंदुलकर से, पूछा था हमारे इंटरव्यू में कि अगर मुझे कुछ पूछना होगा सचिन तेंदुलकर से, मैं एक ही चीज पूछूंगा कि उम्मीदों का, करोड़ों करोड़ उम्मीदों का बोझ लेकर आप कैसे डिलीवर करते हो।
कैसे?
हम्म।
उम्मीदें भी ना बोझ से कम नहीं होती हैं। जब आपके कप्तान ने, जब आपके कोच ने, बाकी साथियों ने भी उम्मीद की कि यार ये हमारे पुजारा से भी बेहतर है, ये हमारे शिखर धवन से भी बेहतर है, फिर उन्होंने मुरली विजय को ड्रॉप कर दिया कि चलो और किसी ने तो मुरली विजय से भी बेहतर है। तीन खिलाड़ियों की जगह पे उनको आजमाया गया, तीन खिलाड़ियों की जगह पे।
हम्म।
जब आप पे इतना बड़ा बड़ा दांव लगाया जाता ना तो उस पर प्रेशर भी आता है।
आता है आता है बिल्कुल आता है।
बिल्कुल,
और मुझे लगता है कि
बट ये साथ में मोटिवेशन नहीं लाता है कि अगर मुझ
वो तो उस बंदे के
यार देखिए एक
पे इतना
ऊपर है।
आप बताइए हीरा क्या होता है?
ट्रस्ट किया जा रहा है, अगर कैप्टन मुझे बैक कर।
हीरा किसे कहते हैं? हीरा क्या है?
हीरा क्या है? क्रिस्टल क्लियर चीज है।
रॉक है ना?
हाँ, रॉक सॉलिड।
रॉक क्या होता है? रॉक मतलब वो पत्थर ही हुआ ना।
हाँ।
हीरा तो पत्थर ही है।
हाँ।
लेकिन जो पत्थर निकलते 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 हीरा बनता है तो स्ट्रगल से ही बनता है।
हम्म।
अब केएल राहुल है, अब ऐसा तो है नहीं कि केएल राहुल
और ऐसा नहीं कि दरवाजे उनके बंद होते जा रहे हैं।
तो मतलब ये केएल राहुल का स्ट्रगल पीरियड अभी चल रहा है।
स्ट्रगल पीरियड है, लेकिन आई थिंक अब आपको फैसला भी लेना होगा, जैसे मैंने कहा। देखिए, एक रस्सी इतनी लंबी नहीं हो सकती किसी के लिए भी कि वो रस्सी चलती ही रहे।
हम्म।
Talent okay, but KL Rahul की बैटिंग एवरेज साठ की नहीं है Test क्रिकेट में। केएल राहुल की बैटिंग एवरेज पचास की नहीं है। वो बारह सौ नहीं लगा चुके हैं बोर्ड पर कि चलो यार कोई बात नहीं।
एग्जैक्टली ट्रू,
युवराज सिंह को कितनी Test क्रिकेट मिली थी?
हम्म।
उनके भी चार सौ थे,
बिल्कुल।
हम्म।
उनको भी ज्यादा Test क्रिकेट नहीं मिली।
नहीं मिली।
कई ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको अनफॉर्चुनेटली इतनी Test क्रिकेट नहीं मिली, इतनी लंबी रस्सी नहीं मिली।
हम्म।
तो आपको फैसला लेना होता है।
और
पैमाना थोड़ा सा जो बड़ा प्लेयर है ना उसको थोड़ी सी लंबी रस्सी आप देते हो। पता क्या होता है, देखिए कई बार ना अगर आप एक प्लेयर को बैक करते रहे, जैसे अब देखिए हम ही लोग कहते हैं या फैंस भी कहते हैं, या हार्दिक पांड्या को बहुत मौका देते हैं विराट, या केएल राहुल को बहुत मौका, वो कप्तान पे भी प्रेशर आता है।
ऑब्वियसली
आप जिसको मोटिवेशन कह रहे हैं वो अगर वो प्लेयर मोटिवेटेड नहीं है वो इंडिया के लिए नहीं खेल रहा होता।
हम्म। हम्म।
केएल राहुल में कुछ तो अलग होगा ना दुनिया से, मोटिवेशन होगा, स्किल होगा, जो इंडिया के लिए खेल रहे हैं।
हम्म। हम्म। खेल रहे हैं।
Same time you have to perform. बिना परफॉर्मेंस के तो दुनिया नहीं चलती, स्पेशली तब जब Rishabh Pant, Prithvi Shaw, even Mayank Agarwal, ये प्लेयर आ रहे हैं नीचे से।
हम्म।
मुरली विजय का क्या कसूर है? कितनी इनिंग फेल हुए वो? चार।
सही बात
शिखर धवन का क्या कसूर है? उन्होंने तो इंग्लैंड सीरीज़ में अलेस्टर कुक ने लास्ट मैच में सोना बनाया होता तो जितने सलामी बल्लेबाज खेले सबसे ज़्यादा रन बनाए। तो फिर शिखर धवन का क्या कसूर है? भाई शिखर धवन में भी तो काबिलियत है। तो आप देखिए, जब आप एक को निकाल के दूसरे को एक स्टेज तक ही बैक कर सकते हो, उसके बियॉन्ड नहीं।
बिल्कुल। तो
और बात ये नहीं है कि वो डिस्कार्ड हो जाएगा, ठीक है, जो रन बनाएगा वो रन बनाएगा।
गौतम बुद्ध ने कहा था ना, गौतम बुद्ध जिनको भगवान का दर्जा, उन्होंने कहा था बीड़ा की तार को ना आप इतना भी मत खींचो कि वो टूट ही जाए। वो ब्रेकिंग पॉइंट तक वो आ गए हैं। खिलाड़ियों की ज़िंदगी में असुरक्षा ऐसे भी बहुत ज़्यादा होती है।
मुझे लगा ओपनर्स के बीच में अचानक गौतम गंभीर का नाम आ गया।
मैं भी यही सोचा पहले। तो खिलाड़ियों के जीवन में ऐसे भी बहुत असुरक्षा होती है और असुरक्षित बुरी बुरी तरह से दिख रहे हैं वो।
सवाल आ रहे सवाल बताइए।
अक्षय गुप्ता कह रहे हैं कि रहाणे की पारी के लिए आप कुछ नहीं बोल रहे, उन्होंने बहुत अच्छा।
रहाणे ने तो मैं कह रहा हूँ, मेरे तो फिंगर्स क्रॉस ऊपर वाले को बस यही दुआ है कि Ajinkya Rahane कल शतक बनाए, क्योंकि Ajinkya Rahane का
अक्षय गुप्ता जी, रहाणे के बारे में हमने बहुत बात करी है। यस
शूरवीर है।
कॉन्फिडेंस इतना गिर चुका हुआ था कि पचास साठ रन उनकी मदद नहीं कर सकते, उनको सौ ही बनाना है। आज आप उनकी बैटिंग भी देखी ना शुरू में, उन्होंने हाफ़ वॉलियों को भी रोका, कॉन्फिडेंस इतना चला गया, हाफ़ वॉली को भी वो पुश कर रहे थे, मार नहीं रहे थे।
हम्म।
लेकिन Ajinkya Rahane ने आज वो गलती नहीं की जो बीच में वो करते थे, मेहनत की मेहनत की और आउट हो गए।
आज वो टेंशन लेकर नहीं आए थे और आज मैंने उनको
नहीं आए होंगे
नहीं, टेंशन तो बहुत होगी, टेंशन तो बहुत होगी
नहीं
टेंशन लेके आए होंगे लेकिन वो रोकते रहे रोकते रहे कि निकल जाए निकल जाए निकल जाए और दिन निकाल
उनको।
रोकते रोकते उनके हाथ में दर्द भी हो गया था सर, याद है हम देख रहे थे वो हंस रहे, आज हंसते हुए भी देखा
दिया। दिन निकाल दिया उन्होंने हाँ।
नहीं,
मैंने
उन्होंने बुलाया भी।
Ajinkya Rahane ने यार, Ajinkya Rahane ने तो विदेश में जाके रन बनाए हैं।
Ajinkya Rahane को। हाँ।
अब ठीक है, अब वो आप निकाल दीजिए इंग्लैंड, इंग्लैंड में भी दो पचास है ना शायद।
देश में
और सिर्फ़ रहाणे के लिए नहीं टीम इंडिया के लिए भी उनका ये सौ
हाँ।
एग्जैक्टली
बहुत।
बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस लेकर आएगा।
मेलबर्न Test का उनका सौ याद है आपको, जो विराट और रहाणे ने रख रख के मारा था मिचेल जॉनसन को।
जी।
तो रहाणे का तो सौ चाहिए बस, और ऊपर वाला चाहे लंबा सौ, सौ सवा सौ, डेढ़, मौका ही मौका है।
हम्म। हम्म।
Rishabh Pant ने तो अगर लंच तक कल बैटिंग कर ली, कल आपको नए Rishabh Pant देखेंगे, आज से अलग दिखेंगे, फिंगर्स क्रॉस्ड, ये भी देख लेना।
और रहाणे है भी ना कॉन्फिडेंस वाले खिलाड़ी, अगर उनको कॉन्फिडेंस मिल गया ना एक बार एक बार कॉन्फिडेंस आ गया।
हम्म।
मुझे ख्याल है कि पिछले साल उनको जब वो बहुत अपने करियर के खराब दौर से चल रहे थे तो उनको सेना के फौजियों का रूटीन बताने के लिए उनके कोच ले गए थे कि देखो फौज वाले कैसे रहते हैं, आ, कितनी मुश्किलों का सामना करते हैं, क्या चुनौतियाँ होती हैं। मतलब एक तरह से वो डिप्रेशन जैसे हालात में थे।
हालाँकि इतना भी नहीं करना चाहिए, मेरा ये मानना है।
फिर वहाँ से वो जो सीख के आए, समझ के आए, उसके बाद वो निखर के आए।
हम्म।
फिर एक स्लम्प आया उनका। अभी ये जो पारी खेल रहे हैं, अगर बहुत लंबी पारी हो गई, बड़ी पारी हो गई, तो फिर से कॉन्फिडेंस उनका आएगा। उनके साथ टेक्निक की कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेम्परामेंट की भी प्रॉब्लम नहीं है, उनके कॉन्फिडेंस की प्रॉब्लम है, और कॉन्फिडेंस तो आपको रन से ही आएगा।
हम्म। सवाल बताइए ना फटाफट, बहुत सारे लोग हमें देख रहे हैं अभी।
चलो जी,
हितेश का एक सवाल आया था, कह रहे कि ऑस्ट्रेलिया वाली फ़्लाइट में रोहित को टिकट मिलेगा।
बिल्कुल मिलेगा।
रितेश का, रितेश का सवाल है सर।
ऑस्ट्रेलिया वाली फ़्लाइट में तो रोहित शर्मा का टिकट होना ही चाहिए। छह नंबर पर बैटिंग कौन करेगा? हनुमा विहारी या हार्दिक पांड्या थोड़ी करेगा।
धवल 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 पटेल का भी ये सवाल है कि रोहित शर्मा को एक पूरी सीरीज़ में एज अ ओपनर खिलाए।
नहीं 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 नहीं, रोहित शर्मा को अब अब opener नहीं यार।
धवल पटेल as a opener.
वो इतना भी नहीं, ठीक है, बीच में सब कह रहे थे कि यार कंसिडर कर लो, रोहित ने भी कहा, नंबर छह नंबर छह।
अच्छा अभी आप गौर कर लीजिए। और गौर कर लीजिए, मैं पृथ्वी शॉ को Test से वनडे में मिडिल ऑर्डर में लाके खिलाने को बोला था, तीनों ने मुझसे बहस की। अब एक ओपनर जो एस्टेब्लिश ओपनर है इंडिया का वनडे में, उसको लेकिन Test में मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कराना चाहते हैं।
नहीं, आप देखो वो बहस गलत थी, क्योंकि आप Test और वनडे अलग पैमाना रख रहे हो।
देख लो।
Test मैच और वनडे तो मतलब यार वहाँ पे वनडे में जिस पेस पे बैटिंग करना है तो रोहित शर्मा तो सारी उम्र मिडिल ऑर्डर खेले हैं ना।
हालाँकि मैं भी चाहता हूँ रोहित शर्मा को तो आपके टीम में होने चाहिए, चाहे जिस भी नंबर पर खिलाओ।
लेकिन Test और वनडे की टीम तो ऐसे डिसाइड करते हैं ना सर कि किसकी कहाँ जरूरत है, कौन कहाँ फिट होगा।
जिस भी नंबर पर खिलाओ आप, रोहित शर्मा इज़
क्योंकि रोहित का
नहीं?
must for you.
माइंडसेट हाँ मिडिल ऑर्डर में Test में
रोहित शर्मा, अब
हाँ।
खेलते भी।
वो किसी ने ट्विटर पे लिखा कि जी जो हमारी बहस हो रही थी कि एडम गिलक्रिस्ट और एबी डिविलियर्स जो हैं वो भी ओपनर थे और वो मिडिल ऑर्डर में खेले हैं। सर आप क्या बात करते हो यार, एडम गिलक्रिस्ट Test मैचों में मिडिल ऑर्डर खेलते थे, lower middle order. AB de Villiers सारी क्रिकेट अपनी मिडिल ऑर्डर में खेले हैं। एडम गिलक्रिस्ट ओपन करते थे वनडे में, Test मैचों में मिडिल ऑर्डर प्लेयर थे, मिडिल ऑर्डर वाले को कन्वर्ट किया गया था।
वनडे में।
सिमिलरली एबी डिविलियर्स ने अगर चार या छह मैचों में लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट में ओपन कर लिया तो ओपनर नहीं थे, वो मिडिल ऑर्डर ही खेलते थे।
नहीं, कई लोगों ने, कई लोगों ने हमें कहा, लेथम के बारे में भी बोला, मोइन अली के बारे में भी बोला
हम्म।
क्या?
कि मोइन अली भी ऊपर से नीचे आए, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं आज की तारीख में।
कहाँ मोइन अली ओपनर थोड़ी थे?
आ, उनके
मोइन अली कहाँ?
जैसे भी लेथम भी नीचे आए, लेथम उनके ओपनर थे और आज की तारीख में वो मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, कामयाब है।
नहीं
आपको चाहिए था एग्जाम्पल, कोई एग्जाम्पल
नहीं, आप मुझे लैथम के सारा डेटा निकाल के दे देना कि वो बचपन से ओपन करते थे और उन्होंने अब वनडे क्रिकेट में मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, तो मैं हार मान लूँगा। उनको लैथम बनाना है क्या?
वीज़ा लीजिए।
ऐसा नहीं हुआ कि जो कल तक नहीं हुआ वो कल भी नहीं होगा, ऐसा तो होता नहीं।
चलिए खैर वो बहस डिफरेंट है।
लेकिन सर टीम तो ऐसे बनाई जाएगी ना कि दोनों चीजें बैलेंस्ड रहें, मतलब जिसकी जहाँ जरूरत है, जो जहाँ फिट होगा वो वहीं खेलेगा।
रोहित शर्मा के साथ Test में इंसाफ होगा कि नहीं पता, और इंसाफ इसको बोलेंगे भी कि नहीं ये नहीं पता, क्योंकि Test में उनको भी कभी मौका मिला था, लेकिन होना तो चाहिए।
हम्म।
नहीं, बट रोहित शर्मा भी अगर कहेंगे कि भाई मुझे क्या उतनी लंबी रस्सी देते हो आप जितनी केएल राहुल को दी है, इस
बोल
केएल राहुल को दिए
साल
सकते हैं,
है।
में आपने सत्रह पारियों में एक सौ एक पचास है और वो दो निकाल दो, पंद्रह पारियों में आपकी बारह की एवरेज है, कि रोहित शर्मा इससे भी बदतर थे।
कह सकते हैं, क्यों नहीं, नहीं सही बात।
टेक्निकली तो रोहित शर्मा ने जो अपनी Test क्रिकेट खेली है आखिरी तीन दो पाँच, पाँच Test मैचों में उनके दो सौ है।
और विराट के बाद पिछले तीन सालों में विराट के बाद उनके सबसे ज्यादा रन है, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा एवरेज है उनका।
और साउथ अफ्रीका में जिस सीरीज़ साउथ अफ्रीका के जिन दो Test मैच की बात की जाती है उसमें टॉप ऑर्डर पूरा फ्लॉप हुआ था विराट कोहली ने रन बनाए और अश्विन ने नीचे।
किसने भी रन नहीं बनाए? हाँ, और, और रोहित का भी एक फोर्टी समथिंग
एक पचास था
जी
पचास, हाँ हाँ।
फोर्टी।
तो इतना खराब प्रदर्शन था नहीं उसकी सज़ा उनको इंग्लैंड में मिल चुकी है खत्म हो गया।
तो फिर फिर भाई आज, आज West Indies की बॉलिंग और जो पिछले साल श्रीलंका आई थी, कोई फर्क तो है नहीं, है ना? तो फिर आज अगर हम सौ कोई बनाता है उसकी वाहवाही करते हैं, तो पिछले साल रोहित शर्मा ने तो दो सौ बनाए थे, आप उसको क्यों भूल जाते हैं?
तो रोहित शर्मा की
रोहित ये कह सकते हैं कि क्या वही पैमाना मेरे साथ है जो के राहुल के साथ है।
हालाँकि ये कि सब
रोहित की भी दिक्कत है ना Test क्रिकेट में कि जी वो पैर तो वही के राहुल की भी दिक्कत है।
हम्म। सबकी किस्मत है किसी को छोटी रस्सी मिलेगी किसी को बड़ी। अब रोहित को समझना होगा कि छोटी रस्सी पे ही चढ़ना है।
हमेशा हमेशा आपका सेलेक्टर कप्तान टीम मैनेजमेंट ये देखती है कि Test क्रिकेट जैसे फॉर एग्जांपल क्या ये प्लेयर हारी हुई बाजी जिता सकता है?
हम्म। जिता सकते
क्या ये एक सेशन में गेम को बदल सकता है? क्या ये एक सेशन मतलब हर कप जैसे पुजारा का डिफरेंट है, है?
हम्म।
Rishabh Pant डिफरेंट होंगे सहवाग डिफरेंट थे। रोहित शर्मा में है के राहुल में भी है। के राहुल ऑन his day एक सेशन में मैच इधर से उधर ले जाएँगे तो रोहित शर्मा क्यों नहीं?
जिता सकते हैं।
Why not Rohit Sharma? आपको यार चैंपियन प्लेयर को बैक करना है ना। रोहित शर्मा को दो तो सही आप पाँच Test मैच लगातार। रोहित शर्मा को दो तो सही आप दस इनिंग लगातार। फिर उसके बाद जज करेंगे। आप यार यहाँ पे आपने तीन Test मैच खिलाए श्रीलंका वाले, उन्होंने दो सौ बना दिए, उसके बाद आपने वहाँ पे जाके दो खिलाए साउथ अफ्रीका, एक पचास, चलो जी बाहर।
हम्म।
Thank you very much
लेकिन पता है रोहित शर्मा को अगर आपको वाकई Test में सीरियसली ट्राई करना है तो उनको ओपनर के रूप में ही ट्राई कीजिए। क्योंकि रोहित के साथ भी दिक्कत अगर आई है वो यही आई है कि मिडिल ऑर्डर में किसी न किसी की वो जगह लेते रहे हैं कभी रहाणे की जगह लिए साउथ अफ्रीका में रहाणे को उनकी जगह पर बैठाया गया कभी किसी को कभी किसी को उनके लिए बैठना पड़ता है और वो उन पर भी प्रेशर आता है। अगर आप उनको वाकई चाहते हैं और आज की तारीख में आप ओपनिंग में स्ट्रगल करें तो उनको ओपनर बना दो। उनके लिए तो नहीं है ना कि मतलब प्रूवन नहीं है, पीछे से रन बना के नहीं आ रहे हैं तो क्या होगा? उनके पास साथ रन भी है।
नहीं, जो अनिल ने कहा है फिफ्टी परसेंट चांसेस भी हैं। मतलब ये तो अब टीम मैनेजमेंट को बैठ के तय करना है। कप्तान विराट कोहली की ग्यारह पहले Test मैच की मेंटल तैयार होगी। He must have decided already कि मैं चार बॉलर के साथ खेलूँगा या पाँच के साथ खेलूँगा।
यस।
अगर वो डिसाइड करते हैं कि मैं चार बॉलर और एक ऑलराउंडर के साथ खेलूँगा तो फिर रोहित शर्मा को अगर आपने Test क्रिकेट खिलानी है तो एज सेकंड ओपनर ही खेल सकते हैं। तो विराट क्लियर होंगे अपने माइंड में, ठीक है? या फिर वो ये सोच के चलें कि नहीं, सेफ़ रहना चाहिए इंडिया को, छह स्पेशलिस्ट बैट्समैन और चार बॉलर। ऑस्ट्रेलिया में आप तीन फास्ट बॉलर और एक स्पिनर खिला लो, काफी है। फिर रोहित शर्मा छह पे। लेकिन अगर रोहित शर्मा को आपने छह नंबर पे नहीं खिलाना है, आपने छह पे हार्दिक पांड्या या हनुमा विहारी को खिलाने का डिसाइड किया है, जो भी हार्दिक पांड्या तो मुझे मुश्किल लगता है, खैर ऑस्ट्रेलिया के लिए जाएँगे भी, अगर वो मिड नवंबर तक फिट ही नहीं होंगे आप उनको सिलेक्ट भी नहीं करेंगे। तो उस केस में आपको देखना है। फिर उसके बाद विराट कोहली का कॉल है कि क्या मैं रोहित शर्मा के पास जाऊँ एज सेकंड ओपनर या मैं फिर मुरली विजय के पास जाऊँ। बट रोहित शर्मा उस फ्लाइट में अगर नहीं होंगे ना, आई थिंक रोहित के साथ बहुत नाइंसाफी होगी, बहुत ही नाइंसाफी होगी अगर वो Test क्रिकेट उस उस फ्लाइट पे नहीं होंगे। और रोहित शर्मा को अगर आप उस फ्लाइट पे लेके जाते हो तो बाहर बिठाने के लिए मत लेके जाना, बाहर बिठाने के लिए मत लेके जाना।
हम्म।
रोहित शर्मा, अब ये तो चीजें सब सामने आई गई है ना कि ही इज नॉट हैप्पी, खुश नहीं है, वो सब आ गया आपके सामने। मेंटल रिजॉल्व देखिए वो एशिया कप, जो प्लेयर मेंटल रिजॉल्व दिखा दे दुनिया से लड़ने को तैयार हो। क्या पता जो आप मोटिवेशन की बात कर रही थी वो रोहित शर्मा के लिए चल जाए।
रविंद्र जडेजा के साथ कुछ ऐसा ही हुआ ना, वो भी तो लगातार उनका भी कॉन्फिडेंस जा सकता था, उन्होंने भी आया, खुद को प्रूफ किया।
हाँ एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। देखिए क्रिकेट किसी के लिए रुकती नहीं है, किसी के लिए रुकती नहीं है।
हाँ। हम्म, और कभी भी कुछ भी।
और मैं एक एक बात आज मैंने पढ़ी है, पता नहीं ये वेरीफाइड है कि नहीं है, कि धोनी ने शायद कहा है कि वो विजय हजारे नहीं खेलेंगे, ये जो डोमेस्टिक टूर्नामेंट होती है। उन्होंने कहा है कि झारखंड की टीम जो है क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई, मेरे बिना पहुंच गई, तो अब अनफेयर होगा कि किसी यंगस्टर की जगह मारूं। आई थिंक ये गलत है, ये गलत है। तेंदुलकर को चोट लगे और वो पा, पांच Test मैच के बाद छठवीं Test मैच में आए तो वो ये नहीं कहेंगे कि मैं नहीं खेलता, पांच किसी और ने खेले थे।
बट सर धोनी की सोच थोड़ी अलग
धोनी
नहीं सो मैं उनकी सोच
है।
को जरूरत है क्रिकेट खेलने के लिए,
के साथ इत्तेफाक रखता हूँ।
हाँ।
धोनी को जरूरत है क्रिकेट खेलने के लिए। धोनी धोनी को क्रिकेट खेलनी बहुत जरूरी है, अपने लिए भी, टीम के लिए भी।
अच्छी बात है ना सर, फ्यूचर को देख रहे हैं कि
देखिए बुरा मत मानिए, बुरा मत मानिए, बहुत बड़े बड़े प्लेयर जो हैं उनको टीम से बाहर का रास्ता दिखाया गया है।
हम्म।
धोनी की कप्तानी में भी बहुत बड़े बड़े प्लेयरों को टीम के टीम से बाहर का रास्ता दिखाया गया है। धोनी को अपने लिए डोमेस्टिक क्रिकेट खेलना जरूरी है। ए, अब वो मैच बैटिंग करेंगे, अब बैटिंग बैटिंग बैटिंग
आपको लगता है कि धोनी को बाहर का रास्ता दिखा देगा कोई?
नहीं, चांस ही नहीं।
खासकर तब, खासकर तब जब विकेट कीपिंग उनकी वर्ल्ड में अभी भी सबसे अच्छी है, सबसे अच्छी।
मैं कहता हूं चांस ही नहीं है, मैं कहता हूं चांस ही नहीं है अनिल, वर्ल्ड कप तक चांस ही नहीं है।
हम्म।
लेकिन अगर वो रन नहीं बनाएंगे, आपको लगता है टीम का फायदा होता रहेगा?
फायदा नहीं होगा।
टीम ने उनसे विकेट कीपिंग ही करानी है बस, बैटिंग नहीं करानी।
विकेट कीपिंग नहीं, नहीं नहीं ऑब्वियसली उनका एक तो मैं मेरा मानना है वो जिस जिस नंबर पे ऑब्वियसली कौन नहीं चाहेगा,
आप नहीं चाहते कि एक फंसा हुआ मैच हो, वही वर्ल्ड कप का फाइनल हो, वही
एम एस धोनी आए और हेलीकॉप्टर शॉट मार
ऑब्वियसली कौन
जाएं
ले।
नहीं चाहेगा, ऑब्वियसली
और रख के
हाँ।
धोनी भी क्यों नहीं चाहेंगे,
वही चौरानवे रन, तो
हाँ।
ऑब्वियसली धोनी भी चाहेंगे।
उनको खे, क्रिकेट खेलना चाहिए ना अनिल, उनको क्रिकेट खेलना चाहिए।
वो अपने हिसाब से तैयारी तो कर ही रहे होंगे, ऐसा नहीं है।
उनको यार कोई तैयारी अपने हिसाब से नहीं होती जिंदगी में, कोई तैयारी अपने हिसाब से नहीं होती। I am sorry, आप लोगों को हो सकता है कि मेरे पे गुस्सा चढ़ रहा हो, बट कोई तैयारी अपने हिसाब से नहीं होती है सर। आपको उस दायरे में ही तैयारी करनी पड़ती है। वो मैच खेलेंगे तो एक मिनट मुझे बताइए, अगर वो विजय हजारे खेलेंगे दो बातें होंगी।
हम्म।
एक, धोनी खुद सपोज उन्होंने तीन मैचों में तीन सौ बना दिए और झारखंड को चैंपियन बना दिया, झारखंड के लिए कितनी बड़ी बात है। एक मिनट, नहीं नहीं सुन लीजिए सर, नहीं देखिए देखिए ऐसा नहीं है, एक मिनट सर सुनिए sir, world cup world cup Dhoni ने जिताया है और वर्ल्ड कप एक और कप्तान ने जिताया था, क्या नाम था उनका?
बहुतों को चैंपियन बना लिया सर, वो तो बात छोड़िए, बहुत इंडिया को भी चैंपियन बनाया और टीमों को बनाया। धोनी को कपिल देव।
कपिल देव।
हाँ।
कपिल देव से आप पूछिए कि पाजी आपकी जिंदगी के पांच सबसे बड़े मोमेंट, वर्ल्ड कप जिताना और उनमें से एक है रणजी ट्रॉफी हरियाणा को जिताना। दो या तीन रन से जीते थे 91 में फाइनल, एक ही बार जीता है हरियाणा रणजी ट्रॉफी, कपिल देव कप्तान थे। और दिलीप वेंगसरकर जो एंड में मतलब जो नहीं जिता पाए थे बॉम्बे को, लाइन तक नहीं ले, दो रन रह गए थे, वो रोए थे बिलक बिलक कर।
विक्रांत सर
ये बहुत बड़ी कहानी है। सर
दुनिया की किसी भी टीम में ना विकेट कीपर के तौर पे भी सिर्फ़ विकेट कीपर के तौर पे भी धोनी खेल सकते दुनिया की
लेकिन सर मैं आपकी
नहीं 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 नहीं।
किसी भी टीम में
बात से बिल्कुल इत्तेफाक
अरे
किसी भी टीम में।
रखती हूँ।
यार, जब आपके पास
पहले
रही बात उनकी बल्लेबाजी की तो बल्लेबाजी हाँ एक वरी है उनका स्ट्राइक रेट नीचे गया है लेकिन ओबियसली उस पर वो काम करना पड़ेगा उनको काम करेंगे।
धोनी वहाँ से ऐसा लग रहा है जैसे मुझे ही देख रहे हैं।
नहीं सर, पहले पहले मैंने कहा कि हो सकता है उनकी सोच हो, वो इसलिए नहीं खेल रहे,
है ना? लग रहा है इसे ही देख
मैं उनकी बात से
लेकिन अब मुझे अब अब मुझे लग रहा है कि अगर नहीं, अब मुझे लग रहा है अगर मैं देखना चाहती हूँ कि M S Dhoni helicopter shot मार के हमें जिताए कोई मैच, तो उसके लिए अगर ये मैच खेलना ज़रूरी है तो बिल्कुल खेले वो।
राशिदा आप, आपको एक बात बताऊँ? आप आप झारखंड के उस ड्रेसिंग रूम के बारे में सोचिए जिनमें से आगे चलकर एक और धोनी पैदा हो सकता है।
हम्म।
आप डोमेस्टिक क्रिकेट जो विजय हजारे जो सारे प्लेयर अभी खेलने जाएँगे जो बेचारे उनका अंदाज़ा लगाइए जो कोई धोनी को बॉल करेगा है वो धोनी पीछे कीपिंग कर रहे होंगे और एक यंग बैट्समैन दूसरी टीम का बैटिंग कर रहा होगा और धोनी उसको कहेंगे यार आराम से खेल जल्दबाजी मत कर तू
उनके लिए वो तो है। हम्म।
देखिए सर एक चीज़
रन बना सकता है।
और वही डंडे पे
एक चीज़ मैं बताता हूँ।
और वो खिलाड़ी तीन साल बाद इंडिया का
डंडे पे मार
आप
बड़ा प्लेयर बन जाए वो कहेगा माही ने मुझे विकेट कीपिंग करते हुए सामने वाली विरोधी टीम में होने के बावजूद एक नसीहत दी थी।
बन जाएगा।
देखिए ये कंट्रीब्यूशन होती है। धोनी अगर खुद खेलेंगे उनका बहुत फ़ायदा होगा। यार I want कि वो जाएँ तीन मैचों में तीन सौ बनाए। सौ सौ होता है।
लेकिन उस बंदे ने दूसरे बंदे के लिए बोला कि भैया जो बंदा यहाँ तक लाया है लेट हिम प्ले नंबर एक बात ठीक है?
देखने की बात है।
वो बड़प्पन है कि भाई ये बंदे ने लाया है टीम को उस मुकाम तक हम उसको खेलने देते हैं। दूसरी बात कि खेलने की जहाँ तक बात है मेंटली तो उनके जैसा मजबूत कोई है नहीं। तो रही बात खेलने की तो नेट्स पे भी खेल के अपने आप को आजमा सकते हैं। आप कहोगे कि मैच मैच होता है मैच मैच क्यों होता है?
मेंटल कोई है ही नहीं।
क्योंकि आप मानसिक रूप से प्रेशर होता है।
प्रेशर।
धोनी प्रेशर में तो नहीं आते हैं प्रेशर की वजह से नहीं जाते हैं।
देखिए अनिल किसकी वजह से जाते हैं फिर?
प्रेशर की वजह से नहीं सर वो खेल में उनके
अनिल यार ये आप आप जो बात कर रहे हैं मुझे बताइए कि अब फिर खैर वो
उनकी बल्लेबाजी
हम चलते
चैट छोड़ दीजिए फिर किस दिन के लिए रखते हैं?
में
हम लोग निकलते हैं।
फिर किसी दिन के लिए रखते हैं फिर किसी दिन।
लेकिन मैं तो इस सीरीज़ में पता है क्या देखना चाहता हूँ? Rishabh Pant के अंदाज वाला 200
धोनी आएँगे।
है?
दो सौ।
200 मतलब देखिए बोरिंग सीरीज़ है और Ajinkya Rahane सौ बनाए पाँच सौ बनाए हज़ार बनाए या विराट
कल हो सकता है हो जाए।
नहीं, लेकिन अब गगन सर ने बोल दिया है तो मुझे डाउट हो रहा है कि होगा कि नहीं होगा।
दस हज़ार बनाए। लेकिन जो सहवाग का एक ज़माने में होता था
नहीं वैसे Rishabh Pant क्या पता कल ही 200 हो जाए।
लेकिन उनके जैसे रोहित का हमें सौ देखना पसंद है वनडे में ऐसे ऋषभ
काश।
उसके बाद फिर वो नहीं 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 मैंने अभी बोला ना अगर Rishabh Pant ने पहले पंद्रह मिनट कल निकाल दिए सौ के बाद
हाँ ऐसा कोई एक दो सौ आए Rishabh Pant का। हम्म।
आज।
Rishabh Pant का गेयर ऐसा बदलेगा ना बस उनका सौ होने दीजिए।
हम्म।
सौ तक वो I am sure वो उसी अंदाज में खेलेंगे जो आज खेले।
खेलेंगे।
पंद्रह रन।
चलिए सौ तक मैं चुप्पी साध लेता हूँ फिर।
हाँ उसके बाद गगन Rishabh Pant ने धज्जियाँ उड़ा देनी है कल।
वो मैं देखना चाहता हूँ क्योंकि इंडियन क्रिकेट में बहुत हाँ।
आंधी जो आएगी फिर जो आंधी आएगी।
कल कल आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और हम चारों यहाँ बैठे हैं हमारे जो स्पोर्ट्स तक के जो परिवार के लोग हैं वो भी हमारे साथ हैं। मज़ा आएगा।
क्योंकि विक्रांत बहुत अरसा हो गया कुछ ऐसी पारियाँ देखे हुए शायद शिखर धवन मोहाली या उससे पहले हमने सहवाग देखा या जब भी।
और संडे है कल सुपर संडे। हाँ।
ये सारे दिल्ली वालों के ही नाम।
नाम ले रहे हैं हम, है ना? दिल्ली वालों में कुछ अलग ही गरम खून होता है।
अच्छा आपने आज कुछ बताया था मुझे कि Rishabh Pant ने धोनी का नाम लिया किसी इंटरव्यू में क्या था?
नहीं नहीं, वो बहुत पहले लिया था, बहुत पहले उन्होंने बताया था कि उन्होंने मुझे मैंने उन्हीं से सीखा है।
जब भी। वही बड़प्पन होता है कि जिस टीम में नहीं है बंदा उसकी भी वो हेल्प करते हैं दूर तक जाके भी।
हाँ।
थ्रेट नहीं है उनको कि कोई फलाने आ रहा है तो उससे मैं डर लूँ।
नहीं नहीं, ये तो ये तो गलत सोच है कि लोग सोच रहे हैं कि धोनी इनसिक्योर होंगे।
सो
इनसिक्योर वाली बात नहीं है।
नहीं।
लोगों ने कहा जी Rishabh Pant जो है वो आज, वो नहीं है। Rishabh Pant और धोनी मिलके, धोनी लेकिन बैटिंग एक एक इशू है, एक इशू है, क्योंकि क्योंकि अगर India ने वर्ल्ड कप जीतना है, महेंद्र सिंह धोनी, अब देखिए 2011 वाले तो वो नहीं हो सकते, फैक्ट है ये,
इशू है वो ऑब्वियसली समझ रहे होंगे बिल्कुल। Let let him work on his game देखिए उतने बड़े खिलाड़ी के किसी भी फैसले का हमें सम्मान करना चाहिए खासकर तब जब उसने आपको तीन तीन वर्ल्ड स्टेजेस पे ट्रॉफी दिलाया है।
जिताया हम्म।
उस बंदे को खुद समझ में आता होगा कि हमारी गेम में कमी कहाँ है और हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। हम उनको हम उनको क्रिटिसाइज करके शायद नहीं शायद हम उन शायद हम उन, उनके बारे में शायद उनको नसीहत दे के भी हम नहीं कर सकते।
खेल के इंप्रूव कर सकते हैं। सर आप नहीं क्रिटिसाइज, यार आप आप मेरे मुँह में लफ्ज डाल रहे हैं, मैंने कोई बोला ही नहीं, इसीलिए मैं अब बोलना बंद कर दूँगा यहाँ पर।
नहीं, हमने बिल्कुल भी क्रिटिसाइज नहीं किया एम एस धोनी को, और हम भी उतने ही बड़े फ़ैन हैं।
अगर उनको जिस दिन वो धोनी ऐसे हैं उनको जिस दिन लगा उन्होंने Test क्रिकेट से कप्तानी छोड़ दी Test क्रिकेट छोड़ दिया। उनको जिस दिन लगा उन्होंने वनडे की कप्तानी छोड़ दी।
लेकिन आपको आपको लगता है कि Test क्रिकेट उस दिन छोड़ना वाजिब था? एक Test मैच अभी पड़ा हुआ है और आप जनरल हैं फौज के और आप कहें कि मैं।
हर सिक्के के हर सिक्के के दो पहलू होते हैं हर सिक्के के दो पहलू आते हैं।
ये हमारे एजेंडा में और भी दूसरे बहुत सारे एजेंडा निकल आए हैं और ये ऐसे ही चलता रहने वाला है टॉपिक, तो हम अभी के लिए विदा ले लेते हैं, लेकिन प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए स्पोर्ट्स तक को यूट्यूब पे। होम पेज पे जाइए, सब्सक्राइब का बटन प्रेस करिए और एक बार चेक कर लीजिए कि कहीं अनसब्सक्राइब ना हो जाए। फेसबुक पे हम हैं, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फॉलो कीजिए, स्प्रेड कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और इंस्टाग्राम पे सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग वहीं पे आपको कंटेंट मिलेगा, उसको मैं हैंडल करती हूँ। तो स्पोर्ट्स तक ऑफिशियल ब्लू टेक वाला अकाउंट ज़रूर ज़रूर फॉलो कीजिए। पर्सनल अकाउंट्स बता देती हूँ आपको, Vikrant dot Gupta seventy three sir का हैंडल है, सवाल भेजिए और फोटोज़ में टैग कीजिए, अपनी सेल्फीज लीजिए, सर को टैग कीजिए और दिखाइए, सर को परेशान कीजिए नोटिफिकेशन दे देकर। Anil Singh sixteen zero one sir का हैंडल है, खूब सवाल आप लोग ऑलरेडी करते हैं, कॉल्स भी करते हैं, वो बनाए रखिए। और राशिका अंडरस्कोर सिंह मेरा हैंडल है, लेकिन स्पोर्ट्स तक ऑफिशियल जो है वो भी मेरा हैंडल है, तो उसको ज़रूर फॉलो कीजिए। Thank you.